दावे के साथ सहता था कि BPSC बिना तैयारी के बिना कोई रननीती के कलेंडर जारी करती है छात्रों को एक जुनजुना दे रहा है कि आप मान के बैठ जाएए कि इस समय परिच्छा हो जुना कुछ हुआ BPSC की छवी खराब हुई पूरे देश में दो तीन दिनों के लिए इसका नाम जो है बदनाम होते रहा बावजुद इसके कुछ सुधार दिखाए नहीं जरा दे दिया गया है जुनजुना कि दुर्गा पूजा से पहले परिच्छा हो हमने कल ख़बर चलाई थी कि BPSC सरसथी पीटी अगस्त अंतिम सता में प्रस्तावित है आयोग के द्वारा केलेंडर में कहा गया था लेकिन आप देखिए कि अभी तक 14 अगस्त है और इसको लेकर कोई सुचना नहीं है कल हमने ख़बर चलाया तो आज समाचार पत्र में BPSC P.T. से सम्मंदित एक ख़बर दिया गया है और मैं हमेशा से जिस दिन से 18 जून को जब ये कलेंडर जारी किया गया या उससे पहले भी BPSC कलेंडर जारी किया गया था तो मैं दावे के साथ कहता था कि BPSC बिना तैयारी के बिना कोई रननीती के कलेंडर जारी करती है और जारी करने के बाद परियास शुरू किये जाते हैं ऐसा ही कुछ खबर जो है समाचार पत्र में आज आया है कि अगस्त अंतिम सता में जो BPSC की तयार का पीटी परिच्चा होने वाला था तयारी नहीं होने के कारण अब दुर्गापुजा से पहले लिया जाएगा देखिए की कैसे कलेंडर बनते हैं और कैसे आयोक कारे करता है ये बाते अब सही हो के निकल रही हैं मैं हमेशा से जो कलेंडर जारी हुआ उस तरह कलेंडर जारी नहीं होता है एक राज का सिसर्थ सबसे बड़ा जो भरती काई है उसके द्वारा ऐसे कलेंडर जारी नहीं किये जाते हैं ये कलेंडर ऐसे तरीके से जारी किये जाते हैं कि लगता है कि बस अपनी हम फॉर्मिटी पूरा कर रहा है चात्रों को एक जुनजुना दे रहा है कि आप मान के बैठ जाए कि इस समय परिच्छा होगा अभी ही आप देख लें जो भी कलेंडर में परिच्छाओं की चर्चा की गए थी कोई परिच्छा समय से नहीं हो पाई परधान सिच्छा कभी परिच्छा के डेट टालने पड़ एक नया समय समय सिमा दिया गया है डेट नहीं दिया गया है दुर्गा पूजा से पहले कराया जाएगा इसको लेकर अगले हबते एक मीटिंग होने वाली है बीपीएसी में नए अध्यक छाएं हैं हला कि अध्यक साहब पांच अगस्त को ही कारेभार ले चुके हैं और सबसे महतोकुन परिच्छा किसीभी लोक सवाई हो कि सबसे महतोकुन परिच्छा सीविल सवा की परिच्छा होती है सबसे पहली प्रात्मिक्ता उसी परिच्छा को लेकर होती है चाहे यो UPSC हो, BPSC हो, UPPCS हो या JPSC हो या अन्ने राज्य की लोग से वाये हो लेकिन BPSC में देखिए कि 18 जुन को पहला एक कैलिंडर के आइकता से प्रन होता है जिसे पूरा करना होता है उसी में फेल कर गई, सबसे बड़ी परिच्छा में ही फेल कर गई आखी तयारी क्यों नहीं हो पाया UPSC देश का सबसे बड़ा भरती काई है उसके द्वारा कैलेंडर पहले ही जारी कर दिया था डेट सही पीटी कब होगा, मेंस कब होगा, इंटर्व्यू कब होगा ये सब कुछ बता दिया जाता है लगभा उसमें और उसी डेट पर सारा कुछ होता है क्योंकि वो तैयारिया उसी को ध्यान में रख्के करता है और देश में यूपीएसी जब डेट देती है एकजाम का तो सभी को एक तरह से अनिवारे हो जाता है कि उस डेट पर ब्यवस्था किया जाए, संसादनों को दिया जाए लेकिन बिहार में देखिए कि बीपीएसी का ये हालात है कि सबसे बड़ी भरती काई है और पिहार में इसकी नहीं चलती है बेतिया के दो-दो सिंटर कहते हैं कि हम बीपीएसी का परिच्छा नहीं लेंगे इनकार करते हैं लेने से क्योंकि यहां परिच्छाओं में जमिला होता है, घड़बरी होती है इसके कारण जो कॉलेज है उसके अध्यापक, सिक्छप, परधाना ध्यापक बसते हैं बचना सुरू करती हैं, पुल के बाते सामने आना सुरू हो गई है कि कॉलेज की छवी पर इसका नकारात्मक परभाव परता है तो BPSC देख लीजिए और अभी भी डेट नहीं दिया गया है अभी भी दुर्गापुजा से पहले करा लिया जाएगा डेट नहीं दिया गया है, मिटिंग होना बाकी है अगस्त आधा निकल गया क्या आको लगता है कि सितंबर में ये परिच्छा हो जाएगी मुझे तो नहीं लगता है ये मेरा अपना पर्सनल ये अनुमान है कि नौवंबर से पहले परिच्छा नहीं होने जा रही है क्योंकि दुर्गापुजा है, उसके बाद ते ओहरों का समय सुरू हो जाता है बिहार में छट तक वो बना रहता है ते ओहर का समय तो मुझे विश्वास जो है, जो मुझे लगता है कि नौवंबर से पहले ये परिच्छा नहीं होने वाली है अगर अगर स्तंतिन सक्ता या सितंबर पर्थम सक्ताम ये परिच्छा नहीं हुआ तो जिसकी संभावना अब न के बरावर है तो अब समझ लिजिए कि BPSC की कारेपार नाली कैसी है कैसे औस अमेदन सील है आयोग लाखो छात्रों के भविश्य को लेकर मेहनत को लेकर दिनो रात मेहनत करते हैं छात्र डेट के हिसाब से अपनी प्लानिंग करते हैं और सबसे बड़ा मुझे तो ये आश्यद लगता है कि आठ मई को इतना बड़ा बलंडर हुआ अजादी के बाद पहली बार या यू कहें कि BPSC की स्थापना के बाद पहली बार सिविल सेवा के प्रस्णुपत्र परिच्छा से पहले वाइरल हो गया मुझे लगा कि इसके बाद BPSC अपने कारियों में आमूल चूल परिवर्तन करेगी सभी सुधार होंगे सभी चीज निश्ची समय पे किये जाएंगे एक असर देखाई देगा जाच का क्योंकि उसकी छवी खड़ाब हुई है पुरे देश के सामने लेकिन मुझे तो उसमें कोई परिवर्तन होते हुए नहीं दिख रहा है चासत्वी का रियल की बात करें कई कैंडिडेट सामने आके बोलें जो सलेक्टेड है टॉप टेन में है टॉप 50 में है कि हमारी युकता होने के बावजूद हमारा रैंक होने के बावजूद मेडिकली फिट होने के बावजूद हमारी पहली प्रात्मिक्ता बिहार पुलिस सवा यानि के DSP जो है वो न देकर हमें दुसरे दुसरे पद्दे दिये गया नौ रैंक पर पांचवा उन्हें च्वाइस दिया गया ऐसा साचीज हो गया है और ये BPSC का पेपर आउट होने के बाद ये गटना है और आरोब लगा रहे हैं कई लोग कि 66 के रिजल्ट में भी ब्रस्काचार किया गया है यानि कहने का मतलब है कि इतना कुछ हुआ BPSC की 66 खराब हुई पूरे देश में दो तिन दिनों के लिए इसका नाम बदनाम होते रहा बावजूद इसके कुछ सुधार दिखाए नहीं ज़रा है आप फिर वही परिच्छा को लेकर आप कैलेंडर जारी करते हैं कैलेंडर के बाद अगस्त अंतिम सर्था में गोस्ता करते हैं कि डेट तो देते नहीं है और टेंटेटिव जो है वो समय देते हैं और उस समय में भी फ्यल कर जाते हैं तो आखिर क्या होगा अब मुझे तो नहीं लगता है कि आगे बीपीएसी कारपार नाली सुधरने वाली है क्योंकि जांच में बीपीएसी वो छुगा तक नहीं हिया तीन महीने से अधिक होगा बीपीएसी पेपर लिक माम लेके तरह तरह की बाते निकल के आई बीपीएसी से मेंस के कोपी बहार निकाल कर लिखने की बाते सामने आई अधिकारी पकड़े गए बावजुद इसके बीपीएसी के अंदर EOEU के टीम नहीं पहुंची उनके किसी सदस्यों से किसी करमचारियों से अधिकारियों से किसी से किसी तरह का प्रस्प नहीं किया गया तो BPSC का इससे कोई असथ नहीं है छवी जाए कहीं जाए छवी से कोई मतलब ही नहीं है उन्हें बस लगता है कि बस हमें द्यूटी दे दिया गया है हमें यहाँ पर आके नोकरी करना है और हम अपनी सुवधा के हिसाब से कारे करेंगे छेशे लाग जो कैंडिडेट हैं इंतिजार करते रहें यह तो हम क्यों सिविल स्वा की बात कर रहें हैं एक दर्जन से अधिक परिच्छाएं जो है बीपीएसी में वो लटकी पड़ी हुई है उसको लेकर भी वही हिसाब किताब है जब सिविल स्वा को लेकर लोग यहाँ पर सतर्क नहीं जिसको दिलेकर पुरा बिहार पुरा देश जो है काफी एक्साइटेड रहता है उसको ले दिया गया जुन-जुना कि दुर्गा पुजा से पहले परिच्छा होगा डेट नहीं बताया गया है और सटिक भी नहीं है कि यह होगा कि नहीं होगा और मुझे पूरा विश्वास है हो सकता है मैं गलत हो जाओं लेकिन मेरा मन कहता है क्योंकि मैं पिछले 15 सालों से बीप से पहले नहीं होने जाएगी नौमबर दिसमबर तो जाएगा ही जाएगा खैर आगे देखिए मैं आसा करता हूं कि बीपीएसी मेरे अनुवान को गलत सावित करे और समय से परिच्छा ले ले डेट दे दे चात्रों को एक समय दे दे ताकि वो दूसरे राज्यों से उन्ह देखिए जो भी अपडेट होगा हम आपको देते रहेंगे फिलाल इस वीडियो में इतना ही बहुत बहुत धन्यवाद